Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग नॉर्मल machine se Pico करना सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसको प्रेशर फुट को निकाल देंगे, मतलब कि जिससे हम कपड़े को दबाते हैं इसको हम निकाल देंगे। इसे हम प्रेशर फुट बोलते हैं। इस तरह से इसको हम निकाल देंगे और इसको हम साइड में रख देंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमारी मशीन बिल्कुल रेडी है Pico करने के लिए। इसके बाद ये जो हमारा प्रेशर वार है ना, इसको हम नीचे कर देंगे इस तरह से। इसको नीचे करने के बाद अब हमको जिसमें भी Pico करना है, आपको साड़ी में या दुपट्टे में जिसमें भी आपको Pico करना है, इस तरह से हम फोल्ड करेंगे। ठीक है, पहले तो पूरा कपड़ों को बराबर कर लेंगे कैंची से। बराबर करने के बाद इस तरह से हमको फोल्ड करना है, यानी कि एक रोल टाइप में बनाना है। तो कोने पे से हम सिलाई लगाएंगे। कोने में हमको सिलाई लगाने में थोड़ी दिक्कत होती है, इसके बाद फिर हमारी Pico बहुत ही आसानी से लगती चली जाती है। तो इस तरह से पहले हम कपड़े की इधर से रोल की, रोल में हमको बिल्कुल भी मशीन सुई नहीं चलानी है, हमको रोल के इस साइड चलाना है। और इधर चलाने के बाद हम बिल्कुल रोल के बाहर, कपड़े में नहीं लगाएंगे, बिल्कुल रोल के बाहर ये जो हमारे मशीन सुई जाने का अंदर का रोल होता है ना, वहाँ पे हम चला देंगे मशीन को और इधर साइड कपड़े के। ठीक है, इस तरह से हमको कोना बनाना है। कोना बनाने में ही टाइम लगता है थोड़ा सा। इस तरह से हमारा कोना बन गया है। ठीक है, अब हमको हाथ रखने की जगह मिल गई है। इस तरह से उंगली रख लेंगे। उंगली रखने के बाद इस तरह से साइड से बिल्कुल इसको फिर फोल्ड करेंगे। तो सेम वैसे ही रोल बनाएंगे, जितना मोटा आपको रोल चाहिए, और इसको टाइट करके हम पकड़ लेंगे। इस तरह से जो हमारा पीछे सिलाई लग गई है वहाँ उसको पकड़ेंगे और इधर से फिर अंदर की रोल के इधर अंदर कपड़े की तरफ बिल्कुल सिलाई लगाएंगे और फिर उधर मशीन के अंदर वाले होल में जाएंगे। फिर सेम इसी तरह करेंगे और ये प्रोसेस हमको पूरे Pico करने में करना है। तो फ्रेंड्स, हम दो बार सिलाई लगाएंगे, जैसे हमने कपड़े में डाला एक बार, फिर से इधर ही लगाएंगे। ठीक है, और जैसे होल में डाला तो दो बार उधर डालेंगे, तो इससे क्या होता है, हमारा धागा टाइट हो जाता है। इस तरह से हमको पूरे में Pico करना है। तो फ्रेंड्स, पूरे रोल में हम लोग सेम यही प्रोसेस कर लेंगे Pico करने के लिए। अगर आपने आज तक ट्राई नहीं किया है तो प्लीज़ ट्राई करना, बहुत ही इजी है।
थोड़ा सा टाइम लगता है, जैसे कि आपके पास नॉर्मल ही मशीन है लेकिन आपको Pico करने की ज़रूरत है तो आप आसानी से कर सकते हो। कोई भी टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि हमारे पास Pico वाली मशीन नहीं है तो हम क्या करें। आप इसी तरह से थोड़ा टाइम लगा के बस टाइम निकालना पड़ेगा आपको और आपका Pico कंप्लीट हो जाएगा। मैंने अलग कलर का धागा लिया है इसलिए जिससे कि आप लोगों को दिखे। मैंने सेम कलर का धागा नहीं लिया है, लेकिन आप करना तो सेम कलर का धागा लेके ही करना, ठीक है। मैंने इसलिए लिया था जिससे कि अच्छे से आप लोगों को सिलाई दिखेगी। तो फ्रेंड्स, ये पूरा प्रोसेस हमको सेम इसी तरह करना है। आप देख पा रहे होगे मशीन में कितनी अच्छे तरीके से, कितनी फिनिशिंग तरीके से हमारा Pico कंप्लीट हो रहा है। सेम इसी तरह से आपको भी करना है। हमने जो रोल बनाया है उसमें हमारी मशीन बिल्कुल भी नहीं चले, बिल्कुल मशीन के बाहर ही रखना है। और जो रोल बनाया ना, इसको हमेशा टाइट ही रखना है। पूरे टाइम जितनी टाइम हम सिलाई लगाएंगे पूरा टाइट रखेंगे। जितना ही टाइट रखेंगे ना उतनी ही फिनिशिंग आएगी हमारे Pico में। तो आप देख पा रहे हो। अब मैं इसको आपको पास से दिखाती हूँ एक बार, इसको मैं कट करती हूँ। देखो इस तरह से हमारा Pico कंप्लीट हुआ है सिंपल मशीन से। आप भी ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों ने भी ट्राई किया। Thank you.